हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। तो दोस्तों फाइनली आपका जो एनवीएस की न्यू वैकेंसी निकली है उसकी एग्जाम डेट जो है वो आउट हो चुकी है। पूरी ही डिटेल में हम बात करने वाले हैं किस किस तारीख पे आपका एग्जाम है और जो है आपके एडमिट कार्ड कब तक आने वाले हैं और चार एग्जाम जो है एक ही दिन में आपको देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर, यानी कि एक ही दिन मान मान के चलिए कोई दस तारीख है उसी दिन में आपके चार पोस्ट के एग्जाम है, तो किस तरीके से एग्जाम होने वाले हैं दोस्तों सारी ही डिटेल में बात करने वाले हैं, ठीक है। और दोस्तों जैसा कि जो एनवीएस ने ऑफिशियल दिया था नोटिफिकेशन पहला वाला, उसमें उसने जो डेट दी थी वो दी थी नौ से ग्यारह, तो उस आपके जो एग्जाम है बिल्कुल उसी डेट से जो है स्टार्ट कर दिए गए हैं। और जैसा कि मैं आपसे बोल भी रहा था कि आपका जो एनवीएस है ये एग्जाम पोस्टपोन नहीं करता है, जिस डेट पर उसने जो एग्जाम कंडक्ट कराने की बोली थी वो उसी डेट पर आपके एग्जाम ले सकता है, एक या दो दिन ऊपर नीचे हो सकता है। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमारे चैनल पर आपको जो है एनवीएस से जुड़ी पल पल की जानकारी दी जाती है। साथ ही साथ दोस्तों आपका जो कंप्यूटर का आठवां पार्ट है वो आपको आज से देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अभी कुछ काम टेक्निकल इशू आ रहा था जिससे मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था चैनल पे, तो वो टेक्निकल इशू सही हो गया है। अब आज से आपको जो है कंप्यूटर की क्लासेस आपकी रेगुलर मिलेगी, आपको आज शाम को आपका कंप्यूटर का एट आठ नंबर का पार्ट जो है मिल जाएगा। चलिए हम इसमें डिटेल में जो है बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये है बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस, आप इसे वेबसाइट से जाकर जो है डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों एक चीज़ और बता दूँ, देखिए यहाँ पर जो आपके ये कल नोटिस आना था बट इन्होंने जो आज इसे रिलीज़ किया, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि Navodaya Vidyalaya Samiti head notice vacancy जो कि आपको पंद्रह से इक्कीस जनवरी के बीच उन्होंने निकाला था, उसके लिए scheduled of computer based test for NVS non teaching post for under requirement drive, यानी कि उन्होंने एक टाइम शेड्यूल आपको दे दिया है यहाँ पर। देखिए दोस्तों, देखिए यहाँ से जो आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, यहाँ पर आपको पोस्ट का नेम दे रखा है, यहाँ पर डेट ऑफ सीबीटी एग्जाम दे रखी है कि किस पोस्ट का किस डेट में जो है आपका होने वाला है। दोस्तों देखिए यहाँ से जो आपके एग्जाम स्टार्ट है वो आठ मार्च से स्टार्ट है और तेरह मार्च तक, यानी कि पाँच दिन आपके एग्जाम चलने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले मैं आपको एक और जानकारी दे दूँ दोस्तों, दोस्तों आपकी जो है एग्जाम डेट ऑलरेडी जो है आउट हो चुकी है और इसके देखिए एग्जाम डेट आउट होते ही अब आपके पास मात्र जो है पंद्रह दिन जो है शेष बचे हैं और अब यही सही समय होता है कि आपको जो है टेस्टबुक लगाना चाहिए, टेस्टबुक टेस्ट लगाना चाहिए, मॉक टेस्ट आपको जो है लगाना चाहिए हंड्रेड परसेंट, क्योंकि यहीं से आपका स्कोर जो है बूस्ट होता है। इससे आपको पता चलता है कि आपके अभी जो है मार्क्स कितने आ रहे हैं और एग्जाम में भी आपके उतने ही मार्क्स आने के चांस होते हैं, ठीक है। तो आप क्या करिए, टेस्टबुक की आप टेस्टबुक ले सकते हैं जिसमें चार सौ अस्सी से ज़्यादा एग्जाम आपको देखने को मिलते हैं, छत्तीस हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट आपको मिल जाते हैं। ये इसकी प्राइजेस है, ईयरली, लाइफ टाइम और मंथली के आप ले सकते हैं। देखिए इसमें इतने सारे एग्जाम कवर किए जाते हैं, एसएससी, बैंक, रेलवे, सारे ही एग्जाम इसके अंतर्गत कवर किए जाते हैं। देखिए अगर आपको एनवीएस के चाहिए, देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको एनवीएस में क्या क्या मिलता है इसमें। देखिए दोस्तों आपके एनवीएस के जो है इतने सारे पोस्ट के एग्जाम इसके अंदर कवर, कवर कराए गए हैं, जिसमें आपको मॉक टेस्ट भी मिल जाते हैं, उसके प्रीवियस ईयर मिल जाते हैं, साथ ही साथ सेक्शनल टेस्ट भी आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको दोस्तों ये परचेस करना है तो सिंपली आपको जो है देखिए यहाँ पर हमारा Coupon code जो है अप्लाई कर देना है, जिसका जो है B one N W four seven, इसको आप अप्लाई करते हैं तो दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिलेगा। ये आपको थ्री नाइन्टी नाइन दिख रहा है और जैसे ही आप डालेंगे तो आपको जो है थ्री फोर्टी नाइन का ये पड़ जाएगा, ठीक है। इस इतने सारे एग्जाम आपको इसके अंतर्गत मिल जाएंगे। दोस्तों देखिए ये इस, आप इसका जो है हमारे Coupon code का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आप ये डालेंगे तो आपको जो है टेन परसेंट ऑफ या पचास से साठ रुपये का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। दोस्तों यही समय है, आपको टेस्ट लगाना चाहिए जिससे आपके स्कोर बूस्ट होता है। चलिए हम अब जो है डिटेल में इसकी बात कर लेते हैं कि कब कब एग्जाम है और क्या आपके साथ होने वाला है, ठीक है। देखिए आठ मार्च को आपके कौन कौन से एग्जाम है, तो चार पोस्ट के आपके एग्जाम है, female nurse staff, catering assistant, electrician cum plumber और स्टेनोग्राफर। इन चार पोस्ट का जो है आपका आठ तारीख में एग्जाम होने वाला है। इसके अलावा देखिए स्टेनोग्राफर का भी है, ठीक है। इसके अलावा नौ मार्च को देखिए आपके दो एग्जाम है, तो ये अच्छा है थोड़ा, क्योंकि इसमें आपको जो है यहाँ पर जो है थोड़ा कम आपके एग्जाम है। देखिए कौन कौन से हैं, तो जे एस ए यानी कि जो आपका जे एन वी कैडर का था ना, जिसमें सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं जे एन वी कैडर में, उसका एग्जाम है आपका नौ मार्च को। साथ ही साथ लैब अटेंडेंट का भी आपका एग्जाम है नौ मार्च को। तो दोस्तों ऐसा हो सकता है, देखिए अगर ये एग्जाम चार दिन में, चार एक ही दिन में जो है चार एग्जाम है, तो मान के चलिए आपका देखिए चार शिफ्ट होंगी एक दिन में, चार शिफ्ट, ठीक है, चार शिफ्ट होंगी, जिसमें आपका पहली शिफ्ट में फीमेल का ले लिया जाएगा, ठीक है, दूसरी में आपका कैटरिंग का ले लिया जाएगा, तीसरे में स्टेनोग्राफर का। तो इस तरीके से आपके एग्जाम सेट किए जाएंगे। और यहाँ पर जे एस ए और लैब अटेंडेंट में हो सकता है इसकी दो शिफ्ट हो और इसकी भी दो शिफ्ट हो, क्योंकि इसमें फॉर्म ज़्यादा भरे गए थे, ठीक है, इस चक्कर में। तो आप, आपको समझ में आ रहा होगा कि एनवीएस किस तरीके से एग्जाम लेने वाला है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। देखिए इसके बाद हमारा है जो है ए एस ओ यानी कि असिस्टेंट, दस तारीख में भी हमारे दो एग्जाम है, तो यहाँ पर भी अच्छी बात है। ए एस ओ है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर और है मल्टीटास्किंग। हो सकता है ए एस ओ का एग्जाम एक ही शिफ्ट में हो और मल्टीटास्किंग के लिए दो या तीन शिफ्ट लगे हैं, क्योंकि मल्टीटास्किंग में ज़्यादा फॉर्म भरे गए होंगे, ठीक है। तो इस तरीके का आपका एग्जाम होने वाला है। वहीं अगर जे एस ए का आपने हेडक्वार्टर या रीजनल ऑफिस भरा है तो आपका ग्यारह तारीख में एग्जाम है। ग्यारह तारीख में भी आपके दो एग्जाम है, देखिए एक है कंप्यूटर ऑपरेटर और एक है जे एस ए का, ठीक है। तो यहाँ पर भी अच्छी बात है। इसके बाद देखिए बारह तारीख में आपके चार एग्जाम है, कौन कौन से, मेस हेल्पर, जूनियर ट्रांसलेटर और असिस्टेंट कमिश्नर और जूनियर इंजीनियर सिविल, ठीक है। तो यहाँ पर बारह तारीख में आपके चार एग्जाम देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। और तेरह तारीख में आपका लास्ट एग्जाम है जो कि सबसे बड़ा है असिस्टेंट कमिश्नर का, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर इन्होंने एग्जाम शेड्यूल्ड किए हैं और मैंने बताया है उसी तरीके से आप, आपके लगभग एग्जाम होने वाले हैं आठ से तेरह तारीख तेरह तारीख तक, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपका अब डाउट होगा इसका एडमिट कार्ड कब तक जारी किया जाएगा, तो जल्द ही आपको दो से चार दिन या पाँच दिन के अंदर एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा और जो है लिंक आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी। साथ ही साथ आपके ईमेल जो एड्रेस है उस पर भी आपको जो है इसका लिंक दिया जाता है डाउनलोड करने का, ठीक है, जिसमें आपको नेम सिटी वगैरह देखने को मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, सारे ही आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। कंप्यूटर का पार्ट आपको शाम को मिल जाएगा, ठीक है, आठवें नंबर का। और आपको अगर Testbook लेना है तो इसका स्क्रीनशॉट लेके ले सकते हैं, ठीक है। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।